नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Samsung Galaxy M33 5G। दोस्तों, सैमसंग ने इस फोन के लिए रिलीज कर दिया है One UI 6.1 का नया अपडेट, जिसकी साइज है करीबन टू जी बी। अगर आपके फोन में ये अपडेट अभी तक नहीं मिला है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सॉफ्टवेयर अपडेट में, डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे आपको टैप करना है। यहाँ पे मिल जाएगा आपको अपडेट और आप यहाँ से उसे डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो। बात करते हैं अपडेट के चेंजलॉग्स की, तो अगर आप जाओगे बैक, लास्ट अपडेट में यहाँ पे मेंशन किया गया है One UI version 6.1। इस अपडेट की एग्जैक्ट साइज है two zero six nine point zero four M B और सिक्योरिटी पैच लेवल है फर्स्ट अप्रैल 2024। और यहाँ पे है ऑल चेंजेस। अगर आप इस पे टैप करोगे तो यहाँ पे मेंशन किया गया है वो सभी न्यू फीचर्स जो आपको देखने मिलेंगे इस नए अपडेट के बाद। हालांकि इस चेंजलॉग में किसी भी एआई फीचर को मेंशन नहीं किया गया, मतलब कि आपको इस फोन में एआई का फीचर नहीं मिलेगा। हालांकि कई सारे शानदार फीचर्स को ऐड किया गया है, तो हम बात करने वाले हैं ऐसे ही टॉप 15 न्यू फीचर्स की जो आपको देखने मिलेंगे One UI 6.1 के बाद आपके Samsung Galaxy M33 5G में। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं उन सभी टॉप 15 न्यू फीचर्स को वन बाय वन। अब आप अपने फोन के लॉक स्क्रीन पे भी विजेट्स को ऐड कर सकते हो। आपको अपने लॉक स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, अपने फोन को अनलॉक करना है और यहाँ पे आपको शो होगा ये विजेट्स का नया ऑप्शन, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे आपको शो करेंगे उन सभी ऐप्स के नाम जिनके विजेट्स को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे है battery, calendar, clock, reminder, Samsung health और वेदर। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे ऐड करना है बैटरी के विजेट को, तो मैं बैटरी पे टैप करूंगा और यहाँ पे है विजेट, आपको विजेट पे टैप करना है, ये ऐड हो जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो। इसके बाद मुझे ऐड करना है सैमसंग हेल्थ में इस विजेट को, तो मैं इस पे टैप करूंगा और लास्ट में वेदर में मैं इसे ऐड करूंगा। अगर आपको इनमें से किसी भी विजेट को रिमूव करना हो तो आपको माइनस के साइन पे टैप करना है रिमूव करने के लिए। अगर आपको ऐड करना है तो फिर से टैप कीजिए। इस तरीके से आप ऐड कर पाओगे विजेट्स को। अगर आपको इनका कलर चेंज करना हुआ तो आपको क्लॉक स्टाइल पे टैप करना है और यहाँ पे है कलर का ऑप्शन, आप उनका कलर भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से। फिर आपको करना है डन पे टैप, तो आपने जो भी विजेट्स ऐड किए आपको यहाँ पे शो करेंगे आपके लोकेशन पे, आप देख सकते हो। और आप उन विजेट पे सिंगल टैप करके उस पर्टिकुलर ऐप को ओपन कर सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो। वॉलपेपर के सेटिंग्स में ऐड किया गया है Frames, कलर्स और इफेक्ट्स को अप्लाई करने का शानदार फीचर। तो आपको अपने लोकेशन पे लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर में वॉलपेपर का ऑप्शन, आपको उस पे टैप करना है। फिर आपको गैलरी में से किसी भी वॉलपेपर पे टैप करना है उसे सेट करने के लिए, तो मैं सेट करूंगा इसे। फिर आपको करना है डन। तो यहाँ पे नीचे आपको शो करेंगे दो ऑप्शन, फ्रेम और इफेक्ट। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेम की, तो आपको फ्रेम पे टैप करना है। यहाँ पे आपको शो करेंगे 8 अलग अलग टाइप्स के Frames और जो भी फ्रेम आप अप्लाई करोगे उसके हिसाब से जो साइज होगी ऑब्जेक्ट की वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होती रहेगी। इस तरीके से आप देख सकते हो। इसके अलावा जो ऑब्जेक्ट है उसकी साइज भी आप चेंज कर सकते हो, पिंच इन पिंच आउट करके आप देख सकते हो इस तरीके से।
और आप इसे चाहो तो ऊपर नीचे या फिर लेफ्ट राइट भी कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर से अगर आप फ्रेम पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको मिलता है कलर का भी ऑप्शन, इस पे टैप कीजिए तो यहाँ पे आप जो बैकग्राउंड का कलर है उसे चेंज कर सकते हो। सभी कलर को देखने के लिए आपको कलर के आइकन पे टैप करना है और यहाँ से आप किसी भी कलर को अप्लाई कर सकते हो बस टैप करके। हालांकि आप जो फोटो में बैकग्राउंड है उसे भी इरेज कर पाओगे। यहाँ पे है इरेज बैकग्राउंड का शानदार फीचर, टैप कीजिए तो जो बैकग्राउंड है उसे इरेज कर दिया गया है, आप देख सकते हो। फिर आप जो कलर कॉम्बो है उसे यूज कर सकते हो यहाँ से बैकग्राउंड को इरेज करने के बाद। अगर आपको बैकग्राउंड को इरेज नहीं करना है तो इरेज पे फिर से टैप कीजिए, अगर इरेज करना है तो इरेज पे टैप कीजिए। फिर आपको इसे करना है सेट तो कीजिए डन। तो आपने जिस तरीके से फ्रेम और कलर को अप्लाई किया है आपको मिलेगा सेम स्टाइल यहाँ पे आपके लॉक स्क्रीन पे आप देख सकते हो। अब बात करते हैं इफेक्ट्स की, तो आपको लॉक स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, अपने फोन को अनलॉक करना है, फिर से वॉलपेपर पे टैप कीजिए और आपको जो वॉलपेपर सेट करना है उस पर आपको टैप करना है। तो मैं सेट करूंगा अब फिर से उसी वॉलपेपर को, लेकिन अब इसमें कोई भी फ्रेम या कलर में अप्लाई नहीं करूंगा क्योंकि मुझे अब यहाँ पे अप्लाई करना केवल इफेक्ट को। तो इफेक्ट पे टैप कीजिए तो यहाँ पे आपको मिलेंगे एट अलग अलग टाइप्स के इफेक्ट। तो यहाँ पे है ओरिजिनल, फिर है ब्लर, बैकग्राउंड को ब्लर किया जाएगा। इसके बाद है ग्रे स्केल, पूरा जो वॉलपेपर है ब्लैक एंड व्हाइट में शो होगा। इसके बाद है ग्रे स्केल बैकग्राउंड, बैकग्राउंड को ब्लैक एंड व्हाइट में और जो ऑब्जेक्ट है उसे कलर में शो किया जाएगा। इसके बाद है कलर, तो आप जो कलर टिंट है बैकग्राउंड में उसे चेंज कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर इसके बाद है इंक, जो बैकग्राउंड है उसमें इंक इफेक्ट अप्लाई किया जाएगा। इसके बाद है पेस्टल और बाद में है ऑयल पेंट। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे सेट किया है कलर टिंट को, तो मैं यहाँ पे कलर सेट करूंगा इसे और मैं करूंगा इसे बैक और आपको करना है फिर डन। तो आपने जो इफेक्ट अप्लाई किया है आपको शो करेगा इस तरीके से, आप देख सकते हो आपके वॉलपेपर पे। बैटरी के हेल्थ को और इंप्रूव करने के लिए ऐड किया गया एक शानदार फीचर। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, बैटरी में, यहाँ पे है बैटरी प्रोटेक्शन, आपको इस पे टैप करना है। अगर आप इसे ऑन करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेंगे तीन अलग अलग मोड, बेसिक, अडाप्टिव और मैक्सिमम। अगर आप बेसिक पे सेट करोगे तो अगर आप अपने फोन को चार्ज करोगे, आपका फोन अगर फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो आपके फोन में चार्जिंग ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगी। फिर जब आपके फोन में बैटरी लेवल 95% पहुंचेगा तब आपके फोन में चार्जिंग फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये जो साइकिल है बार बार चलता रहेगा। इसके बाद है मैक्सिमम, तो अगर आप मैक्सिमम पे सेट करोगे, अगर आप अपने फोन को चार्ज करोगे, आपका फोन अगर 80% चार्ज हो जाएगा तो आपके फोन में चार्जिंग स्टॉप हो जाएगी, आपका फोन 80% के ऊपर चार्ज नहीं होगा। और एंड में है अडाप्टिव, तो अडाप्टिव में बेसिक और मैक्सिमम दोनों मोड एक साथ यूज होते हैं। तो आपका जो सोने का टाइम है उसके दौरान आपके फोन में मैक्सिमम मोड को सेट किया जाएगा और आपके जागने के टाइम से पहले आपके फोन में बेसिक मोड को सेट किया जाएगा। तो आप अपने फोन को किस तरीके से चार्ज करते हो, कितने बजे चार्ज करते हो, कितने टाइम के लिए चार्ज करते हो, तो आपका जो यूसेज पैटर्न और चार्जिंग पैटर्न है वो आपका फोन लर्न करेगा और उसके हिसाब से आपके फोन में अडाप्टिव मोड का यूज किया जाएगा। अगर आपको तीनों में से किसी भी मोड को यूज नहीं करना है तो आपको इसे ऑफ करना है यहाँ से।
गैलरी ऐप में कटआउट के लिए ऐड किए गए हैं तीन अलग अलग शानदार फीचर। तो अगर आप गैलरी ऐप को ओपन करोगे तो आपको पता होगा, आप अगर किसी भी फोटो के ऑब्जेक्ट पे लॉन्ग टैप करोगे तो आप जो उसका कटआउट है उसे क्रिएट कर पाओगे। लेकिन अब आप अपने कटआउट को काफी इजीली कॉपी और पेस्ट कर पाओगे। मान लीजिए आपको इस कटआउट को कॉपी करना है और पेस्ट करना है इस फोटो में, तो आप ऐसा कर पाओगे। आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, ऑब्जेक्ट पे लॉन्ग टैप कीजिए, यहाँ पे होगा एनिमेशन और आपको मिलेगा कॉपी का ऑप्शन, टैप कीजिए। अब ये जो कटआउट है कॉपी हो चुका है, आपको बैक जाना है और उस फोटो को ओपन करना है। आपको अगर यहाँ पे पेस्ट करना है तो लॉन्ग टैप कीजिए ब्लैंक एरिया में और आपको मिलेगा यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन, टैप कीजिए तो जो कटआउट है यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो इस तरीके से आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। आप अपने कटआउट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी कॉपी और पेस्ट कर सकते हो। मान लीजिए आपको इस कटआउट को कॉपी करके ड्रैग करना है इस फोटो में, तो आप ऐसा कर पाओगे। आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, यहाँ पे होगा जनरेट कटआउट, आपको फिर ड्रैग करना है, बैक जाना है। जिस फोटो में आपको इसे करना है पेस्ट, आपको उसे ओपन करना है और आपको यहाँ पे करना है ड्रैग, रिमूव करना है। फिर आप अपने हिसाब से इसकी साइज चेंज कर सकते हो। तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी कटआउट को कॉपी पेस्ट कर पाओगे काफी आसानी से। इसके अलावा आप अपने कटआउट को सेव करने से पहले उससे काफी अच्छे से एडिट कर सकते हो। तो आपको किसी भी फोटो पे लॉन्ग टैप करना है, ऑब्जेक्ट पे लॉन्ग टैप कीजिए, इसका क्रिएट होगा कटआउट। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा एडिट का नया ऑप्शन, नोट्स के आइकन पे टैप कीजिए और यहाँ पे है एडिट, टैप कीजिए यहाँ पे। फिर यहाँ पे फ्रीफॉर्म और शेप, तो आप जो शेप है उसे भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे पांच टाइप के अलग अलग शेप। फिर यहाँ पे है नेक्स्ट करने पे आउटलाइन को अप्लाई करने का ऑप्शन और इसके अलावा यहाँ पे है मिरर इफेक्ट और ये है रोटेशन। जैसे आप करोगे इसे सेव तो आपको यहाँ पे मिलेंगे दो ऑप्शन, सेव एज इमेज और सेव एज स्टिकर। अगर आप इसे करोगे सेव एज इमेज तो ये जो फोटो है कटआउट है गैलरी में से होगा। अगर आप इसे करोगे सेव एज स्टिकर तो ये से होगा स्टिकर सेक्शन में और कीबोर्ड में। तो अगर आप कीबोर्ड को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको इमोजी के आइकन पे टैप करना है, फिर आपको स्टिकर के आइकन पे टैप करना है, ये रहा स्टिकर का आइकन और आपको यहाँ पे शो करेंगे वो सभी स्टिकर या कटआउट जो आपने सेव किए हैं सेव एज स्टिकर करके, आप इन्हें इस तरीके से सेंड कर पाओगे। अब आप अपने वीडियो के प्लेबैक स्पीड को काफी अच्छे से कंट्रोल कर सकते हो, मतलब कि आप अपने एक ही वीडियो के अलग अलग पोर्शन को अलग अलग स्पीड पे सेट कर पाओगे, किसी को स्लो या किसी को फास्ट। तो मान लीजिए आपको इसे एडिट करना है तो इस पे टैप कीजिए और कीजिए एडिट पे टैप। सेंटर में आपको मिलेगा एडजस्ट स्पीड का ऑप्शन, इस पे टैप कीजिए और यहाँ पे है स्लो मोशन और यहाँ पे है फास्ट फॉरवर्ड। तो मान लीजिए मुझे करना है स्लोमो में तो मैं करूंगा वन बाय टू या वन बाय फोर। फिर यहाँ पे आपको मिलेंगी डॉटेड लाइन, ये जो पोर्शन है आपका स्लोमो में प्ले होगा, लेकिन आप इसे कर पाओगे एक्सटेंड, इसे अगर आपको बढ़ाना हुआ तो। लेकिन मान लीजिए मैं चाहता हूँ यहाँ पे आधा हिस्सा स्लोमो में और जो आधा हिस्सा है आगे वाला वो फास्ट में प्ले हो, तो आप ऐसा भी कर पाओगे। आपको डॉटेड लाइन पे टैप करना है, इसे करना है स्प्लिट, मतलब कि कट कीजिए। और जो आगे वाला पोर्शन है मुझे करना है इसे फास्ट में, तो मैं वन बाय फोर पे टैप करूंगा, मतलब किस स्पीड पे आपको टैप करना है और करना है टू एक्स। तो अगर मैं इसे प्ले करूंगा तो पहला पोर्शन होगा प्ले स्लो मोशन में, आप देख सकते हो।
और जो आगे वाला पोर्शन है वो आपका प्ले होगा टू एक्स फास्ट फॉरवर्ड में, आप देख सकते हो। हालांकि अगर आप चाहो तो दोनों के बीच में नॉर्मल स्पीड को भी ऐड कर पाओगे। आपको बीच वाले लाइन पे करना है लेफ्ट और राइट में स्वाइप इस तरीके से। तो यहाँ पे है नॉर्मल, स्लोमो, नॉर्मल, फास्ट और स्लोमो। इस तरीके से आप एक ही वीडियो में अलग अलग पोर्शन के लिए अलग अलग स्पीड को सेट कर पाओगे। अब आप अपने अलार्म के लेआउट और Background को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हो। मतलब कि आप अपने किसी भी फोटो, वीडियो या एआर इमोजी को प्लेस कर पाओगे अपने अलार्म के Background पे। तो आपको क्लॉक ऐप को ओपन करना है, किसी भी अलार्म को ओपन कीजिए, उसे सेट कीजिए और यहाँ पे होगा अलार्म Background का नया ऑप्शन, आपको इस पे टैप करना है। यहाँ पे शो होगा टाइम का लेआउट। जैसे आप इस पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको नीचे शो करेंगे तीन अलग अलग लेआउट। आपको जो लेआउट सेट करना है उस पर टैप कीजिए। इसके बाद यहाँ पे Background, आपको इस पर टैप करना है। तो यहाँ पे शो होंगे तीन अलग अलग एलिमेंट, फीचर्ड, गैलरी और यहाँ पे है create using AR emoji. Featured में आपको शो करेंगे डिफॉल्ट फोटो और वीडियो। आपको जो सेट करना है सेट कीजिए, फोटो या वीडियो भी। अगर आपको अपने हिसाब से कोई भी फोटो या वीडियो सेट करनी है तो आपको गैलरी में वीडियो पे टैप करना है। मान लीजिए मुझे वीडियो सेट करना है ये वाला, तो मैं इस पे टैप करूंगा, फिर डन कीजिए। फिर आपको सेव करना है। जब भी अलार्म का टाइम आएगा और अलार्म पे होगा, आपको मिलेगा इस तरीके से शानदार लेआउट और Background जो आपने सेट किया है। जैसे कि आपको पता होगा, आप अपने सैमसंग के फोन में सभी ऐप्स को पॉपअप विंडो में ओपन कर सकते हो। मान लीजिए मुझे ओपन करना है गैलरी आपको पॉपअप विंडो में, तो मैं इसे इस तरीके से ओपन करूंगा पॉपअप में। लेकिन अगर आप इन्हें मिनिमाइज करोगे स्वाइप करके तो ये हो जाएंगे मिनिमाइज और यहाँ पे आपको शो करेंगे इस तरीके से। आप इस पर टैप करके वन बाय वन सभी को ओपन कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। लेकिन आप चाहो तो सभी ऐप्स को एक साथ पॉपअप विंडो में ओपन कर सकते हो, आपको वन बाय वन करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक नया बटन सभी ऐप्स को एक साथ पॉपअप विंडो में ओपन करने के लिए, तो आपको इस पर टैप करना है। आपके तीनों ऐप्स एक साथ पॉपअप विंडो में ओपन हो जाएंगे, आप देख सकते हो इस तरीके से। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप अप तो आपको मिलता है ऐप ड्रॉर और ऐप ड्रॉर के ऊपर में मिलता है फाइंडर का ये ऑप्शन। मतलब कि आप यहाँ से अपने किसी भी ऐप, फाइल या जो कॉन्टैक्ट है उनके नाम को सर्च कर पाओगे। लेकिन अब फाइंडर में गूगल सर्च को इंटीग्रेट किया गया है, मतलब कि आप जो भी सर्च करना चाहोगे सर्च कर सकते हो बिना गूगल या क्रोम को ओपन किए। और जब भी आप उस टर्म को सर्च करोगे आपके फोन में ओपन होगा गूगल पेज गूगल सर्च के साथ। जैसे कि अगर आपको सर्च करना है iOS 18 new features, तो यहाँ पे टाइप कीजिए iOS 18 new features. जैसे आप टाइप करोगे यहाँ पे आपको शो करेगा ये नया ऑप्शन जहाँ पे लिखा होगा सजेस्टेड वेब सर्चेस, ये है गूगल सर्च। तो यहाँ पे आपको सर्च के लिए सजेशन भी शो करेंगे। आपको जो भी सर्च करना है उस पर टैप कीजिए। अब यहाँ पे ओपन होगा directly Google page Google search के साथ, आप देख सकते हो।
अब आप अपने फोन में डिफॉल्ट मोड्स को रीअरेंज और रिमूव कर पाओगे। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, मोड्स एंड रूटीन्स में, यहाँ पे आपको शो करेंगे आपके डिफॉल्ट मोड्स। अगर आपको इन्हें रीअरेंज करना है तो आप ऐसा कर पाओगे, मतलब कि ऊपर नीचे कर पाओगे। तो आपको किसी भी एक मोड पे लॉन्ग टैप करना है, सामने होगा एरो का आइकन, आपको उस पर लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है ऊपर या नीचे इस तरीके से। सेव करने के लिए बैक जाइए। अगर आपको इनमें से किसी भी मोड को रिमूव करना हुआ, मतलब कि डिलीट करना हो, तो आप ऐसा भी कर पाओगे। तो आपको किसी भी मोड पे लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे उसे करना है टिक, इस तरीके से टिक कीजिए और कीजिए डिलीट। तो जो रिलैक्स का मोड है उसे किया जाएगा डिलीट, इस तरीके से आप देख सकते हो। इसके अलावा मोड को यूज करना काफी आसान है। आप मोड को वन टैप में ऑन ऑफ कर पाओगे अपने होम पेज से ही। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, विजेट्स पे टैप कीजिए, नीचे आइए और यहाँ पे होगा मोड्स एंड रूटीन्स का ये ऑप्शन, टैप कीजिए और यहाँ पे है सिंगल मोड का नया ऑप्शन, लॉन्ग टैप करके ड्रैग कीजिए इसे। जो मोड सेट करना है उस पर टैप कीजिए। आप इस तरीके से मल्टीपल मोड को या विजेट को ऐड कर पाओगे। तो मैंने यहाँ पे स्लीप और वर्क के विजेट को ऐड कर दिया है, मतलब कि आप वन टैप में होम पेज से ही जो मोड्स है उन्हें ऑन ऑफ कर पाओगे। मान लीजिए मुझे ऑन करना है स्लीप को, तो मैं स्लीप पे टैप करूंगा, मेरे फोन में स्लीप मोड ऑन हो जाएगा, आप देख सकते हो इस तरीके से। ऑफ करने के लिए फिर से टैप कीजिए। तो किसी भी मोड को ऑन करना काफी आसान है, बस आप होम पेज से वन टैप में ऐसा कर पाओगे। अब जब भी आप वॉइस कॉल करोगे तो आपको मिलेगा माइक मोड का शानदार फीचर। तो आपको ओपन करना है कंट्रोल सेंटर को और यहाँ पे होगा माइक मोड, आप देख सकते हो ऊपर में, आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे आपको शो करेंगे दो ऑप्शन, स्टैंडर्ड और वॉइस फोकस। स्टैंडर्ड मतलब डिफॉल्ट और ये है वॉइस फोकस। अगर आप वॉइस फोकस पे सिलेक्शन करोगे तो आपके बैकग्राउंड में जो भी नॉइस होगा उससे फिल्टर आउट किया जाएगा, ताकि सामने वालों को आपकी आवाज ठीक से सुनाई दे। तो आप किसी ऐसी जगह पे हो जहाँ पे ज्यादा शोर शराबा है, नॉइस है, ऐसे में आपको इसे ऑन करना है और करना है डन। हालांकि आप इसे यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ पे आइकन दिया गया है, आपको इस पर टैप करना है, ये है स्टैंडर्ड और ये है वॉइस फोकस। और वीडियो कॉल के दौरान आपको मिलेंगे कंट्रोल सेंटर में दो नए ऑप्शन। तो अगर आप जाओगे कंट्रोल सेंटर में, यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, वीडियो कॉल इफेक्ट्स और माइक मोड। तो वीडियो कॉल इफेक्ट्स पे अगर आप टैप करोगे तो आप यहाँ से जो वीडियो कॉल इफेक्ट्स है उन्हें चेंज कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पे है माइक मोड, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन अलग अलग मोड, स्टैंडर्ड, वॉइस फोकस और फुल स्पेक्ट्रम। स्टैंडर्ड और वॉइस फोकस के बारे में हमने बात कर ली है, ये है फुल स्पेक्ट्रम। अगर आप इस पे सिलेक्शन करोगे तो वीडियो कॉल के दौरान आपके अराउंड में जो भी साउंड है, जो भी नॉइस है, उससे भी रिकॉर्ड किया जाएगा। मतलब कि आपके अराउंड में जो भी शोर शराबा हो रहा है, जो भी नॉइस आ रही है, उसे भी कॉल के दौरान सुना जाएगा सामने वाले को। इस तरीके से आप वीडियो कॉल के दौरान वीडियो कॉल इफेक्ट्स और जो माइक मोड है उसे चेंज कर सकते हो कंट्रोल सेंटर में आकर। दोस्तों तो ये थे टॉप 15 न्यू फीचर्स जो आपको देखने मिलते हैं Samsung Galaxy M33 5G में One UI 6.1 update के बाद। इनमें से सबसे बेहतरीन फीचर आपको कौन सा लगा आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।